swasthbharat के आज के अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। जिंदगी हमारी चलती रहती है और साथ साथ छोटी बड़ी बीमारियाँ भी चलती रहती हैं। कई स्वास्थ्य संबंधी समस्या या बीमारियाँ हमें बाहर से नज़र आती हैं, लेकिन कई बार ऐसी मुश्किलें होती हैं जो हमारे शरीर के अंदर होती हैं और पता नहीं चलता है कि अंदर क्या हो रहा है। तो ऐसे में कुछ साधनों की ज़रूरत पड़ती है, कुछ तरीकों की ज़रूरत पड़ती है ताकि अंदरूनी हिस्से में देखा जा सके और बीमारी का पता लाए, लगाया जा सके। आ, हम बात कर रहे हैं इंडोस्कोपी की। आज हम आपको पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि हम आपको जानकारी दे पाएँ एंडोस्कोपी के बारे में कि ये क्या है, कब इसका इस तरह से इसकी जांच की जाती है, किस तरह से होता है और किन-किन बीमारियों के समय में इसका उपयोग होता है। बहुत सारी बातें हैं जो एंडोस्कोपी के लिए आप जानना चाहेंगे। तो आपको बता दें, इन सारी जानकारियों के साथ आज हमारे बीच उपस्थित हैं सुप्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर आर पी श्रीवास्तव। तो डॉक्टर साहब, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार, आपके माध्यम से दर्शक <clears throat> समूह को मैं का अभिवादन करता हूँ। और आपने बड़ा अच्छा ही आज टॉपिक चुना है इंडोस्कोपी।
जी जी जी।
इंडोस्कोपी मैं पहले परिचय देता हूँ उसका। इंडोस्कोपी शब्द आपने भी थोड़ा परिचय दे दिया है, लेकिन इंडोस्कोपी शब्द अंग्रेजी का है, जिसका अर्थ है अंदरूनी जांच करना, शरीर के भीतर की जांच करना।
हम्म, हम्म।
शरीर के भीतर हमारे शरीर में बहुत सारे छिद्र हैं जो सामान्य छिद्र हैं। कान है, नाक है, मुंह है, मलद्वार है, तो ये सामान्य छिद्र हैं और इनके माध्यम से जब हम अंदर की बीमारियों पर कोई भी टिप्पणी करने के लिए या उनकी जानकारी लेने के लिए औजार का इस्तेमाल करते हैं तो उसको एंडोस्कोपी कहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
सामान्यतया एंडोस्कोपी कान को देखने के लिए कान नाक गला के विशेषज्ञ, गला को देखने के लिए और नाक के माध्यम से देखने के लिए जो यंत्र इस्तेमाल करते हैं उसमें एक नलीनुमा यंत्र होता है जिसका सिरा बहुत पतला होता है, उसकी लंबाई पर ध्यान नहीं देना चाहिए, सिरा बहुत ही पतला होता है और उसको इन छिद्रों में डाल के उसके सिरे पर एक प्रकाश का सोर्स होता है जिससे प्रकाश अंदर तक ले जाया जाता है और एक कैमरा लगा होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
वो कैमरा पिक्चर लाता है और हम तब या तो टेलीस्कोप में या नंगी आंखों से या फिर कैमरे पर हम देखते हैं उसको बड़ा करके, और तब हम बीमारी को अंदर से समझते हैं।
जी जी, ये हम सर आपसे जानना चाहेंगे कि मतलब किस तरह से ये किया जाता है, लेकिन उससे पहले आपने जो कहा कि विभिन्न जो सामान्य छिद्र हैं उसके ज़रिए ये कैमरा और लाइट्स हमारे शरीर के अंदर जाते हैं, तो ये बड़ा पेनफुल होता होगा सुनने में, समझने में ऐसा लग रहा है।
हाँ, देख मैं इसीलिए शुरुआती दौर में ही ये कह रहा हूँ कि इसकी लंबाई जो है उस पर ध्यान नहीं देना चाहिए।
जी।
अगर मेरा हाथ कहीं जाना है तो मेरा हाथ तो इतना ही मोटा है, तो इसको अगर इतना जब स्पेस मिलेगा तो चला जाएगा।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म।
तो वो जो भी हमारा यंत्र होता है उस यंत्र की चौड़ाई या उसकी मोटाई कम से कम की जाती है, बहुत कम की जाती है, मेरी इस उंगली से भी कम की जाती है उसकी मोटाई, ताकि वो सामान्य छिद्रों से वो जा सके।
हम्म, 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 जी। अच्छा। हम्म, हम्म।
अब जैसे इंडोस्कोपी मैंने बहुत सिंपल परिचर्चा में ये कहा कि कान, नाक और गले के भीतर, लेकिन अब उससे आगे बढ़ते हैं हम।
जी, जी। हम्म।
हमारे शरीर के ये जो अंग हैं, ये जो अवयव हैं, जैसे भोजन की नली, मल द्वार, ये हमारे लिए उपलब्ध हैं, पेशाब की नली, ये हमारे लिए उपलब्ध हैं कि इसके माध्यम से हम पतली से पतली नली डाल सकते हैं।
हम्म, हम्म।
आपने सही कहा कि ये बहुत ही कष्टदायी होता होगा, तो ऐसा नहीं है।
हाँ, हाँ। जी।
कष्ट को कम करने के लिए या कष्ट को नियंत्रित रखने के लिए कुछ दवाओं का उपयोग हम लोग कर लेते हैं और कुछ स्प्रे के माध्यम से उसके अंदर कुछ दवाएं हम लोग छिड़क देते हैं, जिससे थोड़ी देर के लिए वो सुन्न सा हो जाता है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। ओहो।
तो सुन्न हो जाता है तो आ, जो व्यक्ति है जिसकी परीक्षा हो रही है उसको कष्ट कम होता है और जानने वाला जो परीक्षक है, जो चिकित्सक है वो या तकनीशियन जो है वो उसको जानकारी पूरी की पूरी मिल जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और कष्ट को हरने के लिए अगर ज़रूरत है, कष्ट को और कम करने की ज़रूरत है, कई दफ़ा लोग बहुत डरे सहमे से होते हैं, तो उनको इंजेक्शन के माध्यम से थोड़ी देर के लिए, पाँच या दस मिनट के लिए, जितनी देर का ये जांच होना है, या पंद्रह या बीस मिनट के लिए जो भी जांच है उसके अलग अलग समय हैं, उतनी देर के लिए उनको हल्की सी सोने की दवा दे के उनको सुला लिया जाता है और उन पर नियंत्रण रखा जाता है उनके शरीर पर, ताकि उनको कोई अन्यथा कोई स्थिति पैदा ना हो।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओह। बिल्कुल, मतलब पूरी तरह से एक तैयारी करके ये, ये की जाती है ताकि जो दर्द है वो बिल्कुल महसूस ही ना हो।
हाँ हाँ, जो दर्द बिल्कुल महसूस नहीं हो।
जी, जी, जी।
अच्छा, व्यक्ति अलग अलग हैं, हर व्यक्ति के परेशानी को सहने की क्षमता या इस बात को अपने में आत्मसात करने की क्षमता अलग अलग होती है।
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल। जी। जी, बिल्कुल, उम्र भी अलग-अलग होती है, कई बार बच्चों पर भी ये करना पड़ता है, वृद्धजनों पर।
तो कुछ, हाँ, कुछ लोग, बिल्कुल, कुछ लोग तो इसको बहुत ही सहज रूप से ग्रहण कर लेते हैं और थोड़ी सी थोड़ी सी दिक्कत के साथ बिल्कुल परीक्षा के बाद एकदम से खड़े हो जाते हैं।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हम्म।
कुछ लोग इसको नहीं कर पाते हैं तो उनको विभिन्न माध्यमों से मदद पहुंचाई जाती है ताकि वो इसका उपयोग इसका हो सके और ये उसमें सहयोग कर सकें।
बिल्कुल, विपरीत असर ना हो शरीर पर या मन पर।
सब हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी, जी।
तो अब आपको हम ले चलते हैं अ, सबसे ज़्यादा जो आजकल प्रचलित है, तो सबसे पहला तो ये है कि डरने की बिल्कुल बात नहीं है और यह एक आम परीक्षण की विधि है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। जी, जी।
केवल इसमें यह है कि हम ऑफिस नुमा जगह में बैठ के नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
मरीज को एक टेबल पर लेटना पड़ता है, लेटने के बाद थोड़ी सी तैयारी होती है और उस तैयारी के साथ मरीज जो चिकित्सक गण होते हैं, जो स्टाफ होता है, उसके साथ वो अकेले रहते हैं, अपने लोगों के बीच में नहीं बैठे रहते।
जी।
इस बात से अगर मरीज उबर जाता है तो उसके लिए बहुत ही ये बात सहज हो जाती है।
हम्म, हम्म।
और हमारी जो आ, हमारा जो यंत्र है एंडोस्कोपी के लिए, अब हम मेनली इसको फोकस करते हैं दो बातों पे।
हम्म। जी।
एक मुंह के माध्यम से ऊपर की नली का जांच और मल द्वार से नीचे से अतड़ियों की जांच।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा।
तो मुंह के माध्यम से जो नल, मुंह के माध्यम से जो नली हम लगाते हैं, मैंने पहले ही कहा कि वो इतना ही पतला होता है और जैसे हम खाने का कौर निगलते हैं तो हमारे खाने का कौर मेरे हाथों पे अगर इसमें दिख रहा होगा तो कौर कम से कम इतना बड़ा हम निगल सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
कौर इससे मोटा होता है, उसको तो हम निगल सकते हैं।
हम्म।
तो केवल हम लोग ये कहते हैं कि इस पतली सी नली को आप इसकी लंबाई ना देखें, इसको निगलने की प्रक्रिया करें और निगलने के साथ साथ ये नली चली जाती है मुंह के माध्यम से आंतड़ी ऊपर, ऊपर वाले आंतड़ी के भाग में।
हम्म। हम्म।
और जो सबसे पहला जंक्शन हमारा होता है आंतड़ी का, जो थैली नुमा होता है, उसके भीतर, और वहाँ से थोड़ा सा और आगे बढ़ के तकरीबन सवा मीटर लंबाई हम लोग जांच लेते हैं इस माध्यम से।
हम्म, हम्म। हम्म।
और मल द्वार से जो नली जाती है, अब ऐसे समझिए कि वो तो एक हमारा, हमारी पूरी अंतड़ी जो है वो एक नली है। उस नली में हम ऊपर से तो सवा मीटर तक जांच लिए, नीचे मल द्वार से जब हम आते हैं तो तकरीबन डेढ़ मीटर तक हम बड़ी आंत की परीक्षण, बड़ी आंत का परीक्षण कर सकते हैं और करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
किन बीमारियों में, आपने पहले ही पूछा था किन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है या ये विधि अपनाई जाती है।
जी। जी, जी, जी। जी, जी।
हमारा, हमारी अंतड़ी जो है वो एक नली नुमा है, तो नली के अंदरूनी हिस्से में जो उसकी लाइनिंग है या अंदरूनी तह है, उसमें जो जो बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं उन बीमारियों के लिए हम इसका उपयोग करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे कुछ आघात उसमें लग गया जिसके चलते रक्त स्राव हो रहा है, तो अगर रक्त स्राव हो रहा है तो आदमी खून की उल्टी कर रहा है या उसके मल द्वार से रक्त जा रहा है, तो इस, इस समय जांचना बहुत ज़रूरी होता है।
अच्छा। जी, जी।
उसकी तैयारी थोड़ी सी कर ली जाती है और जांचा जाता है इसको कि जांच के देखा जाता है कि किस कारण से ये रक्तस्राव हो रहा है।
जी।
और साथ ही साथ सबसे अच्छी बात यह है कि साथ ही साथ उसका उपचार भी संभव है। तो ये परीक्षण की विधि ही केवल नहीं है, ये उपचार की भी विधि है। और उपचार के लिए कई माध्यम अपनाए जाते हैं।
हम्म हम्म।
उन उपचार के माध्यमों के द्वारा मरीज को तत्काल राहत प्रदान किया जाता है, उसके ब्लीडिंग को, उसके रक्त स्राव को रोका जाता है। एक तो ये बीमारी हो गई। दूसरा, कई दफ़ा हमारी जो अतड़ी है, अतड़ी की जो लाइनिंग है, जो मैंने कहा अंदरूनी तह है, उसमें कई तरह गांठ पैदा हो जाता है, जो कई आगे चल के भयावह रूप ले सकता है, कैंसर का रूप ले सकता है।
हम्म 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 हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो उसकी भी जांच इस माध्यम से हो जाती है। हम देखते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि आप ये समझें कि उसके, जैसा मैंने पहले भी कहा कि नलीनुमा यंत्र के आगे एक कैमरा और एक प्रकाश पुंज लगा रहता है, तो वो बहुत तेज प्रकाश वहाँ पहुँचाता है और कैमरा उसको पिकअप करता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
कैमरा उसको पिकअप करके और इमेज हमारे मॉनिटर पे दिखलाता है, तो हम आसानी से मॉनिटर पे इमेज बड़ा करके देखते रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो जो छोटी सी बात भी हो, जो छोटा सा वहाँ अगर कोई रक्तस्राव हो या कोई गांठ हो, उसको हम बड़ा करके देखते हैं और तब हम उससे परीक्षण के लिए उससे टुकड़े भी निकाल सकते हैं, जिसकी वो बायोप्सी कहते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। जी। अच्छा।
बायोप्सी के द्वारा हम ये जानते हैं कि वो कैंसर की तरफ तो नहीं जा रहा है या नॉन कैंसरस है, और तब उसका उपचार उसी हिसाब से हम प्लान करते हैं।
हम्म। जी जी।
कोई अगर नली पर कोई दबाव कहीं बाहर से पड़ रहा है किसी दूसरे अंग का, तो वो नली के पूरे छिद्र को वो कम करता है।
हम्म हम्म।
हम उस दबाव को भी, जो अतड़ी के बाहर के अंग का दबाव है, उसको भी इस माध्यम से हम जान सकते हैं।
हम्म।
और यही सारी बीमारियां हैं जिसमें इस नली का उपयोग हम लोग करते हैं।
हम्म हम्म।
और आप अगर बीमारियों की स्थिति पूछिए कि कौन सी बीमारियां ऐसी लोगों में होती हैं जिसमें उनको एंडोस्कोपी के लिए सोचना चाहिए, वैसे तो इंडोस्कोपी की सलाह एक चिकित्सक ही देंगे, लेकिन खुद भी ये सोचना चाहिए कि अगर एंडोस्कोपी अंदरूनी जांच की ज़रूरत है तो जो लोग एंडोस्कोपी करते हों, जिनके पास ये सुविधा है, जिन चिकित्सा केंद्रों में ये सुविधा उपलब्ध है, वहाँ जाना चाहिए और ये तत्पर करना चाहिए अपने आप को कि मुझे एंडोस्कोपी कराना है।
ज़रूरत पड़ती है। जी जी जी। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। जी।
उसके बाद चिकित्सक पे छोड़ देना चाहिए कि वो किस प्रकार का एंडोस्कोपी करेंगे और निश्चित रूप से आपकी सेवा करके आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे।
हम्म हम्म। जी।
तो एंडोस्कोपी जब कई दफ़ा पेट के ऊपरी हिस्से में जलन, तकलीफ, उल्टियाँ आना, इस तरह की अवस्था में इंडोस्कोपी की सलाह दी जाती है और एंडोस्कोपी ज़रूर करा लेनी चाहिए।
हम्म। जी।
और जैसा मैंने पहले भी कहा कि एंडोस्कोपी एक बहुत ही सरल, सहज और ग्राह्य विधि है, तो इसको ग्रहण करने में ज़रा भी दिमाग में अपने ये नहीं सोचना चाहिए कि हमको तकलीफ़ होने वाली है।
हम्म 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 जी।
ये बराबर सुविधा देकर करने वाली विधि होती है।
जी।
उसी तरह से मल द्वार में अगर किसी के मल में रक्तस्राव हो रहा है या उसको कई दफ़ा मल आ रहा है, तब एंडोस्कोपी करना बहुत ज़रूरी होता है और एंडोस्कोपी से देखा जाता है कि बड़ी आंत की क्या स्थिति है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
अब मैं आपको एंडोस्कोपी का एक और प्रकार बता रहा हूँ जो पेशाब मूत्र नली के माध्यम में है।
हाँ हाँ। हम्म।
जैसे हमने अतड़ी की बात की, हमारे हमारा जो मूत्र यंत्र है गुर्दा से लेके और पेशाब बाहर निकालने तक, गुर्दा जो कि पीठ में होता है और वहाँ से नलियाँ निकलती हैं, पेशाब की थैली में इकट्ठा होता ही है और पेशाब इकट्ठा होता है और वहाँ से फिर बहिर्गमन के लिए एक छोटी सी नली से निकल जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ पर एंडोस्कोपी का जो इंस्ट्रूमेंट है वो और पतला है, वो और पतला है और वो बिल्कुल लोकल एनेस्थीसिया देकर और उससे जब हम जाते हैं पेशाब की नली के माध्यम से जाके हम गुर्दा तक को जाके देख सकते हैं कि अंदरूनी गुर्दे की स्थिति या पेशाब के जो नली की स्थिति है वो क्या है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और कई भयावह बीमारियों में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ भी वही है, रक्तस्राव हो पेशाब में या रक्त कोई ट्यूमर हो रहा हो, गांठ हो रहा हो, उस तरह या कोई पथरी हो गई हो, पथरी को भी हम इस इसी यंत्र द्वारा एंडोस्कोपी के द्वारा ही तोड़ सकते हैं और तोड़ के पूरे मूत्र नलिका को, वो पूरे सिस्टम को हम क्लियर कर लेते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ।
ज़्यादा बड़ा चीरा नहीं लगाना पड़ता। और ये तो एक नॉर्मल सुराख है, शरीर में ये सुराख बना हुआ है, उस सुराख के माध्यम से ही जाके पथरियों का इलाज, रक्तस्राव का इलाज, गांठ का इलाज, ये सब संभव है मूत्र नलिका से संबंधित जितनी इस तरह की शिकायतें हैं।
जी।
हम अब अब एंडोस्कोपी का एक और प्रकार पर आपको ले चलते हैं, दर्शकों को ले चलते हैं।
जी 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 बिल्कुल। जी।
अगर हम अपने उदर में, पेट में छोटे-छोटे सुराख करके एंडोस्कोपी करें तो उसका केवल नाम बदल जाता है, उसको लैप्रोस्कोपी कह देते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
लैप्रोस्कोपी हम कह देते हैं, लेकिन वो भी एक प्रकार का एंडोस्कोपी है, क्योंकि वहाँ भी एक प्रकाश का स्रोत और एक कैमरा लेकर और वहाँ की पेट के अंदरूनी बीमारियों की चर्चा, उन पर उन पर निगाह, उन पर उनका परीक्षण करना और उनका इलाज करना।
हम्म हम्म।
सबसे ज़्यादा पित्त की थैली का ऑपरेशन हो या महिलाओं में गर्भाशय को निकालने की विधि हो, वो अब बड़े बड़े चीरे लगाकर निकालने की विधि खत्म हो गई है। अब छोटे छोटे चीरों के माध्यम से इंडोस्कोपी का ही वो एक प्रकार है लेप्रोस्कोपी, जिससे हम एंडोस्कोपी के माध्यम से इन बीमारियों का इलाज भी कर लेते हैं।
सर लेकिन एक सवाल ज़हन में मेरे उभर रहा है कि जैसे कैमरा और प्रकाश पुंज आप लोग उस वायर के हिसाब से डालते हैं अनुसार, तो फिर ये इलाज या ऑपरेशन या उसका टुकड़ा निकालना या पथरी तोड़ना, ये फिर कैसे होता है, किस चीज़ से होता
हम्म। आ, बहुत ही बहुत ही रोचक आ, प्रश्न आपने पूछा है।
है? <laughs> जी। हम्म हम्म।
तो जो नली हम जिस नली का इस्तेमाल करते हैं या जिस औजार का इस्तेमाल करते हैं जो नली नुमा होती है, उसमें उसके यहाँ ऊपर जो हमारे नियंत्रण में होता है उसको कैमरा हेड कहते हैं, और जो सबसे अंत में शरीर में जा रहा है, प्रवेश कर रहा है, वहाँ पे प्रकाश पुंज और कैमरा लगा हुआ है, और वहाँ यहाँ प्रकाश ये कैमरा हेड से लेकर और अंत तक, कैमरा हेड से लेकर अंत तक कई सुराख होते हैं जिसके माध्यम से हम पानी का छिड़काव कर सकते हैं, किसी भी तरल पदार्थ का जो हमें चाहिए उस समय, जो शरीर के लिए उचित है, उसका छिड़काव कर सकते हैं वहाँ पंप से के द्वारा, और वहाँ से उसी सुराख के माध्यम से हम एक पतला तार नुमा यंत्र ले जाकर और वो अंत में जाके वो ऐसे खुलता है और खुल के वो पकड़ लेता है किसी चीज़ को, जिससे उसको हम बायोप्सी के लिए टुकड़ा लेके आ जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ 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 हाँ। जी। हम्म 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 हम्म। अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
ये बहुत ही आपने रोचक पूछा है।
जी, मतलब ऑपरेशन भी हो जाता है।
ऑपरेशन भी, इसीलिए मैंने कहा ये उपचार की भी विधि है, जांच की विधि तो है ही है, ये उपचार की भी विधि है।
जी।
और आजकल तो इसने पूरा का पूरा पूरे विश्व में रिवॉल्यूशनाइज कर दिया है।
हम्म हम्म
अब अब इंडोस्कोपी से हम तो हर बीमारी का इलाज एंडोस्कोपी से ढूंढ रहे हैं, हर बीमारी का इलाज एंडोस्कोपी से ढूंढ रहे हैं, चाहे यहाँ सर में सुराख करके उससे जाके करना हो, चाहे छाती में दिल का इलाज हो, फेफड़े का इलाज हो, उसको सुराख करके हो, या पेट में जो लेप्रोस्कोपी मैंने कहा, और बाकी तो सामान्य जो हमारे छिद्र है उपलब्ध हैं, हाँ, उसके अलावा भी छिद्र करके एंडोस्कोपी का उपयोग हम लोग कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। जो सामान्य छिद्र हैं उसके अलावा भी। जी जी जी।
और ये ये सचमुच मनुष्य के लिए ये जिस जिस समय से हम गुजर रहे हैं, ये समय बहुत ही अच्छा समय है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
इसके पहले का समय काटना पड़ता था, छत विछत करना पड़ता था शरीर को, अब तो सबसे कम क्षति पहुंचाकर सबसे ज़्यादा इलाज उपलब्ध कर लिया जाता है।
जी जी। हम्म। जी जी। तो कितना समय लगता है सर इसमें, मतलब पूरी तरह से ठीक होने में? जैसे पहले तो बड़े बड़े ऑपरेशन जैसे चीरा लगाकर आप कह रहे हैं तो बहुत समय लगता था, तो जब ये पद्धति आसान है तो फिर पूरी तरह से ठीक होना भी आसान होगा। हाँ।
समय समय के बारे में जिज्ञासा आपकी जो है वो बहुत ही कौतूहल और जिज्ञासा बहुत ही अच्छा है और हम अपने दर्शकों को ये बताना चाहेंगे कि देखिए, मैंने कहा कि जांच के लिए तो कुछ भी समय नहीं लगना है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
अपर जीआई एंडोस्कोपी जो कहते हैं वो एक कुछ पाँच से सात मिनट में पता चल जाता है कि एक सवा मीटर तक क्या स्थिति है अंतड़ी की।
हाँ, हाँ।
जब हम मल द्वार के माध्यम से आते हैं तो वहाँ पर हमें करीबन 20 से 25 मिनट लगता है।
हम्म।
उससे उसमें आपका परीक्षण हो जाता है और जांच के लिए निकाल भी लिया जाता है।
हम्म।
अब रह गया उपचार की विधि, तो उपचार के लिए समय निर्धारित हम लोग नहीं करते हैं, क्योंकि वहाँ तो एक टारगेट है कि अगर मूत्र नलिका में कहीं पत्थर है तो उसको तोड़ डालना है, उसको उससे क्लियर कर डालना है, तो वहाँ पे समय निर्धारित हम नहीं करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और इसको वैसे भी आ, इलाज के लिए मैं एक बराबर उदाहरण देता हूँ कि इलाज में जब भी आप अपने आप को तत्पर करते हैं और अपने चिकित्सक के सामने प्रस्तुत करते हैं तो बराबर सोचिए कि आपने भारतीय सेना को पाकिस्तान के युद्ध के लिए भेजा है और भारतीय सेना जैसे पाकिस्तान के युद्ध से जीत के आना चाहती है और हम भी चाहते हैं कि वो जीत के आए, तो यहाँ चिकित्सक जो है वो भारतीय सेना है, वो जीत के ही आएगा उस युद्ध से।
हम्म, हम्म, हम्म। <laughs> जी, जी। हम्म, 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 हम्म।
अब उसमें समय की तो कोई बाध्यता नहीं होती है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कोशिश आदमी करता है कि सामान्यतः एक जो समय लगता है वो बता के रखे, बट फिर भी मेरा अनुरोध और मेरे जीवन का ये सत्य अनुभव है कि मैं सबको यही कहता हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म। अनुभव है सर, जी।
जैसे किसी ने मुझसे पूछा कि कितना समय लगेगा, तो मैं कहता हूँ भाई भारतीय सेना को पाकिस्तान की लड़ाई जीतने में जितना लगता है उतना ही लगेगा।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी, जी। तो और उसके बाद जो मनुष्य म, किसी का भी जैसे इस तरह से ऑपरेट हुआ, अ, इस, इस विधि से एंडोस्कोपी हुआ या लेप्रोस्कोपी हुआ, तो फिर उसको हीलिंग टाइम जो है, अ, वो भी बहुत कम होता होगा।
जो जिस अंग पर, जिस अवयव पर काम किया गया या जितना काम किया गया, उससे हीलिंग का जो एक समय होता है वो दोनों विधियों में, चाहे पुरानी विधि हो या नई अब एंडोस्कोपी की विधि हो, दोनों में वो सामान्य है और वो तो लगना ही लगना है।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ। अच्छा।
अब हम लोग एक वो आ, देखते हैं, वो भाग देख रहे हैं कि जब हमें बहुत शरीर को क्षति पहुंचाकर अंदर घुस के काम करना पड़ता था, तो वो जो क्षति हम पहुंचाते थे शरीर को, उस क्षति के भरने में बहुत समय लगता था।
हम्म। जी, जी, हाँ। हम्म, हम्म। जी।
और अब सुराख करके जब हम जाते हैं या सामान्यतः उपलब्ध सुराखों से हम जाते हैं, तो वो तो सामान्यतः उपलब्ध वाले में तो हम कुछ छेड़छाड़ कर ही नहीं रहे हैं, तो वो तो तत्काल राहत है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और अगर हमने छोटा छोटा सुराख लेप्रोस्कोपी वगैरह में किया भी, तो वो तो छोटे छोटे छेद हैं, वो छेद तो जल्दी भर जाते हैं, तो दो तीन दिनों में ही मरीज अपने सामान्य अवस्था में वापस आ जाता है।
हाँ, हाँ। हम्म।
बाकी जो अंदर काम किया गया है उसके लिए अगर थोड़ा समय जिस तरह की विधि हो, जिस तरह का काम हो, उसके लिए जो विधि निर्धारित की जाती है, जो समय निर्धारित किया जाता है, वो दोनों विधियों में बराबर लगता है और वो भी इस विधि में काफ़ी कम हो जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
क्योंकि छेड़छाड़ जब कम होगा तो सामान्य शरीर को सामान्य स्थिति में वापस लाने में काफ़ी मदद मिल जाती है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी। तो मतलब इसमें हुआ कि एक तो परीक्षण भी होती है, जाँच भी हो जाती है इसके माध्यम से और इलाज भी हो जाती है।
तो उसी समय।
हाँ, उसी समय हो जाती है इलाज। तो कई बार अ, मरीज़ मतलब चाहते होंगे कि साथ-साथ हो जाए, कई बार चाहते होंगे कि ना हो, बाद में कीजिए। ऐसी भी परिस्थिति आती होंगी कि आप लोग उ उस समय डिसाइड करते हैं, तुरंत समझना पड़ता है?
अ, नहीं अ, अनुमान लगाकर मरीज को और उनके परिजनों को यह बता दिया जाता है कि देखिए अ, जिस हाँ, जिस कारण के लिए हम परीक्षण की विधि अपना रहे हैं, इसी में हमें इलाज की भी विधि उपलब्ध है।
हुँ, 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 हुँ। क्योंकि उनको भी तो अ, तैयार होना बहुत ज़रूरी है। जी। हुँ।
तो अगर मुझे वो स्थिति लगी और वो स्थिति उत्पन्न हुई तो वो हम उस समय इलाज तत्कालिक रूप से ही कर डालेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब उसके लिए फिर से उसके लिए पहले से लोगों को ये संदेश देकर उनको समझाकर तैयार करके रखा जाता है और सहर्ष लोग तैयार भी हो जाते हैं क्योंकि वो दोबारा केवल एक बार परीक्षण और दोबारा इलाज जब तक आ, किसी चिकित्सकीय ज्ञान के चलते ये करना ज़रूरी नहीं हो कि दोनों में दूरी दी जाए, तब तक तो दोनों को एक साथ समाहित करना ही उचित होता है और ऐसी ही सलाह चिकित्सक लोग देते हैं और ऐसी ही सलाह मान लेनी चाहिए।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी, जी। तो इसके बाद कोई सावधानी की भी ज़रूरत पड़ती है सर?
आ, फिर से
नॉर्मल जाँच, परीक्षण या फिर अ, उसके साथ-साथ जो इलाज होती है, तो अ अ, जो पेशेंट है हाँ।
तो अब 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 ये भी आपने बहुत ही एक सामान्यतया लोगों में एक जो भय बना रहता है, तो इसको ऐसे समझिए कि अगर एक बहुत बहुत ज़्यादा क्षय करके शरीर को और कोई काम किया जाए तो उसमें जो समय लगेगा उससे रिकवर करने में, उससे रिकवर करने में जो समय लगेगा, तो इस विधि से तो क्षय शरीर का कम होता है, आघात शरीर पर कम होता है, तो शरीर को रिकवर करने में समय बहुत ही कम लगता है।
जी। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और ये सबसे फ्रेंडली, सबसे फ्रेंडली ये तरीका है इलाज कराने का और इलाज करने का।
जी, जी। तो अब थोड़ा-सा समय रह गया है सर। अ, एक और अ, जिज्ञासा है मेरे अंदर अ, हमारे दर्शकों के अंदर भी होगा कि जैसे आपने कहा कि हमें खुद भी सोचना चाहिए कि हमें कब ऐसा ऐसी ज़रूरत लग रही है कि हमें एंडोस्कोपी कराना चाहिए। तो ऐसे में डॉक्टर की अ, का परामर्श ज़रूरी है पहले या लोग खुद से भी जाते हैं और ऐसा हो जाता है endoscopy?
तो अगर जैसे मैंने कहा कि आपके उदर में बहुत तकलीफ हो रही है ऊपरी भाग में, तो आपको ये समझना चाहिए कि हाँ बिल्कुल एक हम अपर जीआई एंडोस्कोपी कराने चले जाते।
हम्म, हम्म। तो मतलब करा सकते हैं?
इसको ऐसे लिया जाए जैसे आजकल आप देखिएगा लोग पेट की जटिल अवस्था के लिए खुद ही अल्ट्रासाउंड के क्लिनिक में चले जाते हैं और वहाँ बिना किसी चिकित्सकीय परामर्श लिए वहाँ जाके कहते हैं कि मेरा एक अल्ट्रासाउंड पेट का कर दीजिए, और तब वो अल्ट्रासाउंड का प्लेट और अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट लेके हम लोगों के क्लिनिक में उपस्थित होते हैं कि साहब ऐसा था तो हमने अल्ट्रासाउंड करा लिया है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
एंडोस्कोपी के साथ भी सौभाग्यवश ऐसा ही हो गया।
हम्म, हम्म। अच्छा।
अगर आपको ऐसा कुछ डिस्कम्फर्ट लग रहा है तो जिन लोगों के पास जिस चिकित्सकीय कैंपस में एंडोस्कोपी उपलब्ध है वहाँ जाके आप एंडोस्कोपी करा सकते हैं।
जी।
एंडोस्कोपी की ही सेवा के लिए आप वहाँ जा सकते हैं।
जी, जी। मतलब खुद भी अगर इतनी जागरूकता है लोगों के अंदर और हम कार्यक्रम भी कर रहे हैं, बता भी रहे हैं कि एंडोस्कोपी कब-कब हम करा सकते हैं और कितनी आसान ये पद्धति है और बिना कोई क्षय किए हुए शरीर का ये इस तरह की जांच पद्धति को लोग अपना सकते हैं, खुद भी जाकर जागरूकता अपनी दिखा सकते हैं। तो समय सर हम हमारा समाप्त हो चला है, एक मिनट डेढ़ मिनट बचा हुआ है सर, तो क्या कुछ कहना चाहते हैं?
तो तो ये बहुत ही आ, मतलब इस माध्यम से चलिए हम दर्शकों को ये बताते हैं कि ये बहुत ही ग्राह्य है, बहुत ही सहज है, इससे डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
हम्म, हम्म।
और आपको अगर ऐसा लगे कहीं से रक्त स्राव हो रहा है तो आपको ये समझना चाहिए कि इसका इसकी जांच, इसका परीक्षण एंडोस्कोपी ही है और उसी में इलाज भी संभव है।
हम्म, हम्म।
तो ज़रूर अपने बगल में ये सुविधा तलाशें और वहाँ पहुंचकर अपना एंडोस्कोपी सहर्ष कराएं और उस विधि को स्वीकार करें।
जी। तो सर बहुत ही अच्छी जानकारियाँ आपके माध्यम से हमारे दर्शकों तक पहुंची हैं। आपने अपना कीमती वक्त दिया, इतनी सारी बातें लोगों को बताई, आपका हम बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं। नमस्कार।
देखिए, वक्त तो मेरा कीमती नहीं है, दर्शकों के लिए है, समाज के लिए है। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे इस कार्यक्रम के, के माध्यम से लोगों को आपने बहुत चुने हुए सवाल पूछकर एंडोस्कोपी की विस्तृत जानकारी दिलवाई है और मुझे लगता है कि अब लोग एंडोस्कोपी को सहज स्वीकार करने में समर्थ होंगे और उनको लगेगा कि नहीं, एंडोस्कोपी एक बहुत ही फ्रेंडली विधि है, इसमें कोई क्षति नहीं होनी है और ये उनके शरीर के स्वास्थ्य के लिए निहायत ज़रूरी है।
जी। जी, जी सर, फिर से एक बार आपका बहुत धन्यवाद और आप सभी दर्शकों को भी बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।